हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम देखेंगे सर्वेइंग के क्वेश्चन और सर्वेइंग ये जो है सब्जेक्ट है सिविल इंजीनियरिंग की, जो भी यहाँ पे SSC JE या कोई भी जेई से रिलेटेड एग्ज़ाम दे रहे हैं जिसमें आप सिविल ट्रेड से अगर हैं तो ये वीडियो आपके लिए इम्पोर्टेंट है। इसमें जो है आपके कंपास सर्वेइंग के क्वेश्चन और कंपास से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन हैं, कंपास दो टाइप की होती हैं, prismatic Compass और सर्वेइंग कंपास, तो उससे जुड़े जो भी क्वेश्चन है इसमें उससे रिलेटिव वो क्वेश्चन यहाँ पे करेंगे। तो आप एक बार देखिए, क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है आपके, और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा जिससे कि जो भी लोग प्रिपरेशन कर रहे हैं वो जुड़ सकें। जिसको पसंद आएगा वीडियो वो लाइक कर सकता है। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन देखिए यहाँ पे, यहाँ पे दोस्तों देखिए सबसे पहला क्वेश्चन जो है हमारा वो है इन the prismatic compass. फिर ऑप्शन दिए गए हैं, ए है the magnetic needle moves with the box, second है B the line of the the line of the side does not move with the box, C option है the magnetic needle and graduated circle do not move with the box, D है the graduated circle needle always remains in the N S direction, N S मतलब नॉर्थ साउथ डायरेक्शन। तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है इसमें वो यहाँ पे सी ऑप्शन है, जो पूछ रहा है कि prismatic Compass में क्या होता है, कौन सी कंडीशन हो सकती है आपकी। तो उसमें जो होता है वो magnetic needle and graduated circle do not move with the box, box के साथ जो है वो मूव नहीं करती है, वो फिक्स्ड रहती है। तो जो मैग्नेटिक नीडल और ग्रेजुएटेड सर्किल रहता है prismatic Compass में वो बॉक्स के साथ मूव नहीं करता है। तो यहाँ पे जो है ये कह रहा है ये ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। देखिए नेक्स्ट है हमारे पास second question, in a quadrantal system, QB system जिसे बोलते हैं या क्यूएस बोल सकते हैं, the bearing of a line is measured. जो बियरिंग आप उसको मेज़र करते हैं, मापते हैं, जो आप क्वाड्रेंटल सिस्टम में लेते हैं वो कहाँ तक वैल्यू ली जाती है वो आपको बताना है यहाँ पे कहाँ से ली जाती है। तो A option from the south point of the reference meridian towards the line right round the circle, second है क्लॉकवाइज और anti clockwise from the east west, which never whichever is nearer the line towards north और साउथ। सी है क्लॉकवाइज और anti clockwise from the north और south, whichever is nearer the line towards east और वेस्ट। तो सी ऑप्शन आपका करेक्ट है। जो हम क्यूबी सिस्टम में मेजरिंग करते हैं, मेज़र करते हैं बियरिंग को, वो हम लेते हैं क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज, बोथ हो सकता है आपका। जैसे ये आपका है तो क्लॉकवाइज कैसे होगा आपका? क्लॉकवाइज आपका हो जाएगा ये, क्लॉकवाइज डायरेक्शन हो जाएगी। इसमें एंटी क्लॉकवाइज भी ले सकते हैं। ओके, दोनों डायरेक्शन में ले सकते हैं। कहाँ से? फ्रॉम द नॉर्थ और साउथ। या तो आप ये नॉर्थ हो जाएगा आपका ऊपर, ये नॉर्थ हो जाएगा और ये साउथ होगा। तो नॉर्थ या साउथ से, नॉर्थ या साउथ से जो भी पास पड़ेगा एंगल, जैसे यहाँ पे एंगल है तो यहाँ से हम ले लेंगे नॉर्थ से, अगर यदि यहाँ पे एंगल है तो हम यहाँ से ले लेंगे, इस साइड से ले लेंगे, इस साइड से। ओके, तो जहाँ से नज़दीक पड़ेगा वहाँ से एंगल लिया जाता है। तो क्यूबी सिस्टम में पूछा जा रहा था आपसे। फिर अगला क्वेश्चन देखिए, the prismatic compass and surveyor compass, दो दोनों दिए गए हैं, इसमें बताना है आपको कौन सा राइट होगा। Give whole circling bearing of a line and quadrating bearing line respectively. तो ऑप्शन ए ही करेक्ट है आपका। जो prismatic Compass होती है, prismatic Compass होती है वो आपका डब्ल्यू सी बी में मापती है, मतलब होल सर्किंग बेरिंग। ये आपका होता है जीरो से तीन सौ साठ डिग्री तक पूरा एंगल मेजरिंग करता है। उसके बाद जो क्वाड्रेटल बेरिंग होती है ये जीरो टू नाइन्टी इसकी वैल्यू होती है, एंगल लिया जाता है आपका, माप मापते हैं जीरो से नब्बे के बीच में जो आएगी वो क्यूबी की वैल्यू होगी। तो ये जो सर्वेयर कंपास है ये क्यूबी में मापता है और prismatic Compass वैल्यू हमें किस में देती है, डब्ल्यू सी बी में देती है। ये याद रखिएगा, ऐसे क्वेश्चन आते हैं, कंपास से क्वेश्चन आते ही आते हैं, बिल्कुल एकदम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। फिर देखिए fourth question, in a prismatic compass the zero of the graduated ring is located at. अब देखिए बहुत, ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है, जो prismatic Compass होती है उसमें जीरो कहाँ पे स्थित होता है, तो ये कहाँ पे होता है, साउथ इंड पे। ये साउथ यहाँ पे जो है जीरो डिग्री की वैल्यू होती है, यहाँ पे जीरो लिया जाता है। फिर देखिए the least count of prismatic compass, prismatic compass का जो है आपसे लीस्ट काउंट पूछा जा रहा है यहाँ पे। तो prismatic Compass का लीस्ट काउंट कितना हो जाएगा ये बताना है आपको इसमें। देखिए prismatic Compass का जो लीस्ट काउंट है वो होता है बी फिफ्टीन मिनट, फिफ्टीन मिनट होता है, ये लिखा हुआ है फिफ्टीन मिनट। prismatic Compass का कितना होता है लीस्ट काउंट, वो हो जाएगा आपका फिफ्टीन मिनट, याद रखिएगा। Surveyor compass works on the principle of, surveyor compass किस प्रिंसिपल पर काम करता है, क्वाड्रिलेटरल बियरिंग सिस्टम। अभी हम पढ़े थे ना कि सर्वेयर कंपास, ये देखिए यहाँ पे, ये देखिए सर्वेयर कंपास का दिया था किसमें, क्यूबी में दिया था, वही है यहाँ पे। फिर देखिए which of the following statements is not correct, इसमें जो आपका गलत है मतलब रॉन्ग बताना है, not correct. A surveyor compass has two sight vanes, surveyor में टू साइट वेन होती है। Prismatic compass has an object vane and an eye vane, prismatic compass में एक ऑब्जेक्ट वेन होती है ना आई वेन होती है। फिर देखिए सी है, a trough compass is an accessory to a plane table, trough compass जो है प्लेन टेबल के लिए एसेसरी होती है, ऐसा बोला जा रहा है। फिर देखिए लास्ट है D, in a prismatic compass the graduation on an eye vane table the aluminium disc rotate and the index remains stationary. ये ऑप्शन आपका करेक्ट है। इसमें क्या आप कह रहा है, prismatic Compass में जो ग्रेजुएशंस होती हैं on eye vane, eye vane के ऊपर जो है ग्रेजुएशंस होती हैं और क्या होती है, table the aluminium disc, aluminium disc की टेबल होती है जो रोटेट करती है, and rot disc rotate and the index remain stationary. Index जो होती है वो आपकी रुकी हुई होती है। फिर देखिए type of needle use in prismatic compass. अब prismatic Compass की जो निडल होती है वह कैसी होती है, वो होती है आपकी चौड़ी, ब्रॉड होती है, मतलब ऐसे कुछ होती है, चौड़ी टाइप की ऐसे रहती है, ऐसे रहती है चौड़ी, थोड़ी सी ऐसे बनी रहती है, चौड़ी रहती है। prismatic Compass की रीडिंग जो लेते हैं, फिर देखिए अगला क्वेश्चन, इन आ नाइन नंबर देखिए, in a prismatic compass the readings graduated in. Prismatic compass में जो रीडिंग होती है वो ग्रेजुएटेड मतलब कहाँ पे लिखी होती है, ये पूछा जा रहा है, मतलब कहाँ पे लिखी होती है और किस में लिखी होती है, ऐसा पूछा जा रहा है। तो whole circling bearing system with zero reading at south, zero reading कहाँ पे होगी, साउथ पे, अभी हम पढ़े थे, ये होगा साउथ पे, और किस में होंगी, डब्ल्यू सी बी में, होल सर्किंग बियरिंग में होंगी ये। फिर देखिए दस number, the bearing of line in the direction of progress of the survey line is called as. जो बियरिंग हम लेते हैं, बियरिंग ऑफ अ लाइन, कोई लाइन आपकी है उसमें जो बियरिंग लेते हैं direction of the progress of the survey line, मतलब प्रोग्रेस मतलब ये बढ़ती जा रही, प्रोग्रेस इधर इधर अगर बढ़ रही तो ये आपका प्रोग्रेस कर रही है, मतलब जिस साइड में बढ़ती जा रही, मतलब काम को जैसे जीरो यहाँ से स्टार्ट किए तो फिर हम काम इधर वर्क जो है सर्वे करते जा रहे हैं, तो ये जो एंगल इस साइड लेंगे हम, जो मतलब बियरिंग लेते हैं, इसी को क्या कहते हैं, इसको फॉरवर्ड बियरिंग बोलेंगे। क्या बोलेंगे, फॉरवर्ड बियरिंग बोलेंगे। फिर देखिए अगला क्वेश्चन यहाँ पे देखेंगे, अगला देखिए यहाँ इलेवन नंबर दिया गया है, if the bearing of the line A B measured from B towards A, B towards A मतलब बी से जो है किसकी तरफ, ए की ओर, इज नोन एज बियरिंग। उसको क्या कहेंगे, बी टूवर्ड्स ए, मतलब बी की तरफ से ए की, ए और बी इस तरह बने हुए हैं, अब हमको ऐसे ले रहे हैं, ठीक है, बी से ए की तरफ ले रहे हैं, क्या कहेंगे, फॉर बियरिंग। बी से, if the bearing of line, मतलब लाइन आपकी दी गई है ए बी, एक मिनट देखिए अभी इसको हम क्लियर किए रहे, एक मिनट कलर चेंज कर लें यहाँ से। देखिए ये आपकी कोई लाइन है, ए यहाँ पे है और बी यहाँ पे है, आपको बियरिंग किस साइड से लेनी है, अपोजिट साइड से लेते हैं, ठीक है। अभी हमने पढ़ा था इस साइड से लेते हैं तो क्या फॉरवर्ड बियरिंग बोलते हैं, इस साइड से लेते हैं तो क्या बोलेंगे उसे, फॉर बियरिंग बोलेंगे, फॉर बियरिंग। अगर बी से ए की तरफ आएंगे, उल्टा अपोजिट पढ़ रहे हैं, अगर ए बी डायरेक्शन में लाइन है और बी से ए को पढ़ रहे हैं तो वो क्या हो जाएगी, फॉर बियरिंग हो जाएगी। फिर देखिए यहाँ पे अगला है ट्वेल्थ नंबर क्वेश्चन, देखिए क्या है, ट्वेल्थ नंबर आपका है, Agate agate cap is fitted with a, agate cap आपका किसमें फिट होता है ये बताना है आपको। ये किसका मतलब एक पार्ट है कह सकते हैं, ये किसका आपका पार्ट है। Agate cap is fitted with, ये किसमें होता है, ये prismatic Compass में होता है। ऐसे क्वेश्चन आते हैं कि जैसे पार्ट्स चार दिए रहते हैं कि चेन, लेवल, क्रॉस स्टाफ ऐसे दे दिया गया है, तो ये आई वैन है और ब्रॉड गेज किसकी होती है, ऐसे ऑप्शन में चार दिया रहता है। फिर पूछता है ये किसमें का जो है कंपोनेंट है या पार्ट्स है, prismatic Compass का है, सर्वेयर का है या थीडोलाइट का है, तो आपका बताना रहता है, ये हो जाएगा आपका prismatic Compass. एगेट कैप किसमें फिट रहता है, prismatic Compass में फिट रहता है। अब यहाँ पे हम जो है ये वीडियो समाप्त करते हैं और आप लोग अपना जो है वो फीडबैक दीजिएगा, देखते हैं वीडियो कितना जाता है, उस हिसाब से हम आगे इसको करेंगे। बाकी यहीं तक रखते हैं, आगे अगर अच्छा रिस्पांस आता है थोड़ा बहुत तो हम जो है इसको आगे करेंगे। बाकी अगले वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा वीडियो को अपने फ्रेंड्स में, जो भी अभी एग्ज़ाम देने वाले हैं वो भी देख सकते हैं। सो थैंक यू सभी लोगों को जो भी इस वीडियो को देख रहे हैं, और अगर अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा, अगर अच्छा ना लगे तो आपकी मर्जी, जो भी करना हो कर दीजिएगा। Okay, thank you.